नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका astro friend santosh santoshi. आज 31 तारीख है और आज के दिन अभी और आप लखनऊ में मुलाकात कर सकते हैं। रामनवमी बीत गई, नवरात्रि बीत गई, अब एक नई ऊर्जा के साथ, एक नए उपलब्धि के साथ आप लोग कदम बढ़ाएं, जीवन में आगे बढ़ें। जानकारी ये ले लीजिए कि कल से आप हमसे गाजियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं अपने जन्मांक विश्लेषण के लिए, कुंडली दिखाने के लिए। गाजियाबाद में अगर मिलना आपके मन में है कि आप मिले, जन्मांक का विश्लेषण करवाएं, तो उसके लिए nine nine one zero two nine one eight five zero ये हमारा कॉलिंग और व्हाट्सएप नंबर, और एक और व्हाट्सएप नंबर है आपकी स्क्रीन पर, तुरंत संपर्क करिए और मिलने का समय सुनिश्चित करिए। आइए शुरुआत करते हैं अब आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र N27 media की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। चैत्र माह शुक्ल पक्ष दशमी तिथि है आज। चंद्रमा कर्क राशि में, नक्षत्र पुष्य रहेगा और योग रहेगा सुकर्मा। तदनुसार दिनांक 31 मार्च दिन शुक्रवार। शुक्रवार को राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा, सुबह दस बजकर तीस मिनट से बारह बजे तक, और गुलिक काल का समय रहेगा शुक्रवार के दिन सुबह साढ़े सात से नौ बजे तक। राहु काल में नए और शुभ काम के लिए शास्त्र वर्जित करते हैं, लेकिन गुलिक काल कंसीडर करवाता है। ये तो रहा पंचांग आज का। आइए अब कदम बढ़ा देते हैं और जानते हैं आज के पूरे दिन का हाल, आज की दिव्य भविष्यवाणी। मेष राशि, पढ़ाई के लिए आज का दिन बहुत अनुकूल रहेगा। शिक्षा में कदम बढ़ाया जा सकता है। विदेश में जाकर शिक्षा ग्रहण करने वाले बच्चों के लिए आज उस निमित्त कुछ काम अगर करना है तो कदम बढ़, जरूर बढ़ा लीजिएगा, काम जरूर कर लीजिएगा। व्यापार के लिए समय थोड़ा सा रिस्की है। बिजनेस आज बहुत अच्छी स्थिति में नहीं रहेगा, मन चंचल रहेगा। शनिदेव थोड़ा सा आपको आज परेशान कर सकते हैं, कामों में अवरोध ला सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए समय बहुत अनुकूलता दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं होगी, लेकिन सरकारी क्षेत्र आप पर आज थोड़ा सा तीखा हमला करेगा। आज का दिन आपके लिए सोच समझ कर निर्णय लेने वाला है। दाम्पत्य जीवन अनुकूल रहेगा, पत्नी का साथ बना रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, लेकिन लव लाइफ थोड़ी बहुत उठा पटक देगा। स्वास्थ्य के मामले में आज पेट और किडनी की समस्या आपको दिखाई देगी। प्रयोग क्या करना चाहिए? अगर आपकी राशि मेष है तो आज कच्चा दूध अपने मस्तक पर लगा लीजिएगा। लाल रंग की शुभता रहेगी तो अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ रहेगा। वृषभ की बात कर ले तो आज दिन बहुत अनुकूल है, शिक्षा में किसी तरह की समस्या नहीं रहेगी। व्यापार में आज कुछ बड़ा करने की चाहत को आप पूरी कर रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज मेहरबान है, दिन बहुत अनुकूल रहेगा। नौकरी में प्रमोशन होगा। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए जो गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब करते हैं, आज किसी भी काम को लेकर के ना नहीं कहना है, काम में बिल्कुल लगे रहिएगा। बॉस के साथ विवाद की स्थिति थोड़ी बहुत परिलक्षित हो रही है। दाम्पत्य जीवन वृषभ राशि 31 मार्च बिल्कुल अनुकूल है, किसी तरह की समस्या नहीं है। इनफैक्ट कल की समस्या का आज निस्तारण हो जाएगा। स्वास्थ्य और लव लाइफ बहुत बेहतर है। आज शनिदेव की कृपा आप पर बनी हुई है। आ, स्वास्थ्य में बल बस केवल पंक्चुअलिटी, थोड़ी सी अनुशासन, डिसिप्लिन और दवाओं का समय पर सेवन आदि करते रहेंगे तो बिल्कुल ठीक ठाक बीतेगा। बात करें अगर हम आज प्रयोग वृषभ राशि वाले क्या करें तो अपने कान के पीछे थोड़ा सा काजल लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत छप्पन, फिफ्टी सिक्स। मिथुन राशि, मन थोड़ा विचलित है, शिक्षा में कम लग रहा, द्वितीयस्थ चंद्रमा पुष्य नक्षत्र, थोड़ा बहुत बहुत ज़्यादा बोल देने की वजह से परेशान फील करेंगे आज, शिक्षा नहीं हो पाएगी। व्यापार तो बहुत अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की प्रतिकूलता नहीं है, बिजनेस में रिस्क भी लेंगे तो सफल होंगे। मिथुन राशि वालों के लिए आज प्राइवेट सेक्टर में थोड़ा बहुत इधर उधर की बातों से प्रभाव पड़ना दिखाई देता है। सरकारी क्षेत्र गजब का है, किसी तरह की समस्या नहीं है। दाम्पत्य जीवन बेहतर परिणाम दिखाएगा आज, पत्नी का साथ बना रहेगा। लव लाइफ में कुछ बाएं दाएं बात करना आपके लिए घातक रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज खांसी जुकाम की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है तो आज भगवान गणेश को एक सुपारी अर्पित कर दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज स्लेटी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन, फिफ्टी एट। कर्क राशि, दिनांक 31 मार्च, मन बिल्कुल प्रसन्न है, किसी तरह की समस्या नहीं है, मानसिक शांति रहेगी आज। चंद्रमा आपकी राशि में टहल रहे हैं। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की रुकावट नहीं दिखाई देती। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को थोड़ा सा हम संभल पा रहे हैं, आ, समझ पा रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर में थोड़ा संभाल कर कदम बढ़ाइएगा।
सरकारी क्षेत्र में कुछ बड़ा करेंगे आज। आज बॉस प्रसन्न रहेंगे, काम में मन लगेगा, प्रमोशन की बात हो सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बहुत अच्छा बैठ रहा है। लव लाइफ टफ सिचुएशन में है, यहाँ स्थितियाँ आपके हाथ से बाहर जाएंगी। स्वास्थ्य के मामले में आज डाइजेशन और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय के तौर पर किसी ज़रूरतमंद को आज कुछ मिष्ठान मिठाई देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत कितना? पचपन। सिंह राशि, मानसिक शांति मिलेगी, पढ़ाई अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं है। आज प्राइवेट सेक्टर आप पर थोड़ा सा टफ सिचुएशन पैदा करेगा, प्राइवेट सेक्टर वालों को सोच समझ कर निर्णय लेना होगा। सरकारी क्षेत्र अनुकूलता दिखाएगा, स्थितियां आपके पक्ष में रहेंगी, गवर्नमेंट सेक्टर में कोई दिक्कत नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। लव लाइफ थोड़ा सा सोच समझ कर फैसला लीजिएगा। सिंह राशि वालों को आज गुस्से पर काबू रखना होगा। स्वास्थ्य के मामले में आंख और माइग्रेन की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए इकतीस मार्च को? आज का दिन किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत पचपन। कन्या राशि, दिन जबरदस्त रहेगा, पढ़ाई में खूब मन लग रहा है, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार में थोड़ा सा मामला गड़बड़ हो सकता है, बिजनेस को लेकर सतर्क रहिएगा। प्राइवेट सेक्टर आप पर हर कदम पर कुछ बड़ा करने की चाहत को इंस्पायर करेगा। सरकारी क्षेत्र, कन्या राशि, आज जो आप सोचे थे हो रहा है। दाम्पत्य जीवन अनुकूल है, पत्नी का भी साथ है। आज ससुराल से रिश्ता मधुर रहेगा और बीच बचाव करके और ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अनुकूल है, पत्नी का साथ भी है। लव लाइफ को लेकर के आज थोड़ा सजग रहिएगा, आज किसी बाहरी तत्व का हस्तक्षेप होगा। कन्या राशि इकतीस मार्च, स्वास्थ्य के मामले में आज घुटने की तकलीफ और बैक की प्रॉब्लम भी हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज? नॉर्मल जल ले लीजिए और अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत साठ। तुला राशि, मानसिक शांति आज है, मन बहुत प्रसन्न है, लिहाजा शिक्षा तो बहुत अच्छी होगी, पढ़ाई में कोई दोष नहीं। व्यापार भी जैसा आपने सोचा है वैसा कर ले जाएंगे। बिजनेस को आज आप बल दे रहे हैं और ये बिजनेस आपका अच्छा चलेगा। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति थोड़ी सी आप पर कम गड़बड़ मतलब लग रही, गड़बड़ लग रही है। सरकारी क्षेत्र को अगर आप आज समय दे रहे हैं तो आपके लिए रास्ते खुलेंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी का साथ बना हुआ है। लव लाइफ इम्बैलेंस रहेगा। तुला राशि वालों को आज सोच समझकर फैसला लेना होगा। स्वास्थ्य के मामले में आज हार्ट की प्रॉब्लम और शुगर की दिक्कत दिखाई देती है। प्रयोग के तौर पर आज माँ दुर्गा का ध्यान करिएगा। ओम दुम दुर्गायै नमः। ग्यारह बार इसका जाप करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत तिरपन। वृश्चिक राशि, हर लिहाज से दिन आपके लिए रामबाण है। पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी। शिक्षा को आप जितना आगे लेके जा सकते हैं उतना जा सकते हैं। शिक्षा बेहतरीन। व्यापार की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल है। बिजनेस आपके लिए ठीक स्थिति में नहीं दिखाई देता। प्राइवेट सेक्टर आप जैसा सोच रहे थे वैसे ही कदम बढ़ाइएगा। सरकारी क्षेत्र सब तरह से आपके अनुसार है, अनुकूल है। दाम्पत्य जीवन बेहतरीन, पति पत्नी के बीच तालमेल सेट। आज का दिन कुछ बड़ा करने की चाहत पूरी करेगा। मैरिड लाइफ में आज कहीं निवेश करने के लिए भी दिन अच्छा है। पति पत्नी कहीं घूमने टहलने भी जा सकते हैं, लेकिन लव लाइफ यहाँ पर चंचलता आपके लिए घातक बन सकता है। थोड़ा अपने वाणी पर और इमोशंस पर काबू रखिएगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज आ, सब कुछ ठीक तो रहेगा, बड़बोलेपन से बचिएगा। बहुत ज़्यादा बोलना आपके लिए घातक रहेगा। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत उनसठ। धनु राशि, दिनांक 31 मार्च, शिक्षा पूर्ण रूपेण आपके अनुसार चल रही है। पढ़ाई में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस की स्थिति को संवार सकते हैं आप। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज कुछ अच्छा करवाएगा। सरकारी क्षेत्र थोड़ा सा संभाल कर कदम बढ़ाना होगा। दाम्पत्य जीवन जबरदस्त रहेगा, पत्नी का साथ भी बना हुआ है। लव लाइफ थोड़ा सा टफ सिचुएशन में लाएगा। धनुराशि वालों को आज दूसरों की बातों पर नहीं आना है। दूसरों की बात अगर आप सुनेंगे तो आप अपने लव लाइफ को प्रभावित करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज जुकाम खांसी की शिकायत धनुराशि वालों को हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए आज उपाय के लिए? किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत छप्पन। मकर राशि, मकर राशि वालों के लिए दिन बहुत अनुकूल है। पढ़ाई देखा जाए तो आज चंद्रमा आ चुकी आपके सातवें में है, तो इधर उधर घूमने टहलने में समय ज़्यादा जाएगा, लेकिन फिर भी पढ़ाई शाम होते होते हो जाएगी। व्यापार आप जैसा चाह रहे हैं वैसे ही चल रहा है, बिजनेस में कोई रुकावट नहीं है। इनफैक्ट मकर राशि वालों को आज बिजनेस के लिए अपने पार्टनरशिप पर ज़्यादा फोकस करना होगा अगर आप साझेदारी में काम करते हैं।
प्राइवेट सेक्टर के लिए आज कहीं पश्चिम दिशा में ऑफर आ सकता है। सरकारी क्षेत्र जैसा आपने सोचा था वैसा ही चल रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर मेहनत का परिणाम दिखा रहा है, अनुकूल स्थिति में है। दाम्पत्य जीवन गजब का रहेगा आज मकर राशि वालों के लिए। पति पत्नी का साथ सानिध्य बना हुआ है। लव लाइफ में थोड़ा सा इम्बैलेंस सिचुएशन रहेगा। लव लाइफ को आप संवारने का प्रयास जरूर करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज आंखों की समस्या हो सकती है। प्रयोग के तौर पर किसी जरूरतमंद को अपने हाथों से कुछ खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत बावन। कुंभ राशि, मानसिक शांति मिल रही है, पढ़ाई बहुत अनुकूल है, किसी तरह की दिक्कत नहीं, शिक्षा अच्छी चल रही है। व्यापार की स्थिति को थोड़ा संवारने का प्रयास करिएगा, बिजनेस आपके हाथों से कुछ बाहर निकलेगा। प्राइवेट सेक्टर गजब का है, अवसर अच्छे देगा। सरकारी क्षेत्र को संवारने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन हर कदम पर आपको शुभता दे रहा है। लव लाइफ थोड़ा सा गड़बड़ करेगा आज। कुंभ राशि वालों को लव लाइफ में बाहरी तत्व का हस्तक्षेप नहीं बर्दाश्त करना चाहिए। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आंखों से पानी आना और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए आज मकर राशि कुंभ राशि वालों को? आज ओम नमः शिवाय के ग्यारह बार मंत्र का जाप कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत इक्यावन, फिफ्टी वन। अंतिम राशि मीन, पढ़ाई हर कदम पर पूर्णता की तरफ बढ़ रही है, शिक्षा बेहतरीन, शिक्षा शुभ है, व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर को जितना आप आज रिन्यू करेंगे, मतलब आज कुछ उसमें नया करने की कोशिश करेंगे, बॉस प्रसन्न होंगे। सरकारी क्षेत्र वालों को आज मेहनत से नहीं भागना है, मेहनत ज़्यादा मिल रहा है, मेहनत को आप बिल्कुल अंगीकार करिए। गवर्नमेंट सेक्टर में है, मीन राशि है, आज इकतीस मार्च है, तो काम पर फोकस करें। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों का भी साथ मिलेगा। लव लाइफ थोड़ा सा गड़बड़ है। स्वास्थ्य के मामले में आज किडनी और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मीन है? आज का दिन बेहतर करना है तो एक लाल पुष्प अपने पास रखें, शाम को किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत पचास। राशियों का हाल समझ लिया है तो मैं बताऊं आपको कि अच्छा हाँ, एक जानकारी आपको ये दे दें कि आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं गाज़ियाबाद में। अगर आपको मिलना है, गाज़ियाबाद में जुड़ना है तो आपको समय तुरंत लेना चाहिए। समय आपके पास कम है, गाज़ियाबाद तुरंत आप हमसे मिलें।
हम अभी चार अप्रैल तक यहाँ पर हैं। इसके बाद वृंदावन संभव है कि आप हमसे वृंदावन मिलेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं अब आज के सक्सेस की का। दाहिने हाथ के अंगूठे में एक काला धागा शाम तक के लिए वही रील वाला धागा बांध लीजिएगा और जब सूर्यास्त हो जाएगा तो खोलकर किसी पौधे के नीचे डालिएगा। दिन आपका बहुत प्यारा बीतेगा, हर तरह से आप सुरक्षित महसूस करेंगे। और सक्सेस की वो चीज़ है कि आपको फील होता है कि आपने कुछ एक्स्ट्रा पाया है, सफल करता है। आप यात्रा में हैं और बाल बाल बच गए, सक्सेस की आपके साथ है। भाग्याक्षर अब बता रहे हैं, इसको भी आपको रखना है अपनी मून साइन के हिसाब से। जानते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष, ज अक्षर वृषभ, क मिथुन, थ अक्षर कर्क, झ सिंह, भ अक्षर कन्या, ध तुला, य अक्षर वृश्चिक, न धनु, ल अक्षर मकर, ग कुंभ, स अक्षर मीन, प। नोट कर लें अपनी चंद्र राशि के अनुसार। अगर आपको अपनी मूल साइन चंद्र राशि नहीं पता है तो वैसे तो बहुत इजी है, चंद्र राशि आप गूगल भी करके निकाल सकते हैं आसानी से अपनी date of birth, time of birth, तो आप पुकार नाम से भी इसको कंसीडर कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और अब जानते हैं जिसका 31 मार्च को हैप्पी बर्थडे है, आज का आयुष्मान भव है। जिसका 31 मार्च को जन्मदिन है उनके लिए एक छोटा सा प्रयोग आज का प्रयोग है। किसी जरूरतमंद को खाना खिलाकर तीन पीपल के पौधे कहीं अपने हाथों से लगा दीजिएगा। और जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वह दो बरगद के पौधे कहीं लगाकर शिवालय में बैठकर सुंदरकांड का पाठ कर लें। आज का बस ये पैकेज इतना ही। हमें अनुमति दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखें, हंसते मुस्कुराते उत्साह के साथ जीवन जिएं और अपने एस्ट्रो फ्रेंड को अपना प्यार यूं ही देते रहें। ज्योतिष जरा हटके, ये भी हमारा एक चैनल है, यूट्यूब चैनल, ज्योतिष विज्ञान में रुचि रखने वालों के लिए यहाँ पर हमने बहुत सारे कंटेंट्स डाले हुए हैं जिसको आप लोग जरूर देखा करिए। यूट्यूब पर है और कहीं नहीं, ज्योतिष जरा हटके। आज के लिए इतना ही, अपना बहुत ख्याल रखें। नमस्कार, श्री राधे।